तो सबसे पहले तो गाइज़ मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगा क्योंकि मैं आपको दो दिन से लेट अपडेट दे रहा हूँ। हालांकि अपडेट जो है वो थोड़ी देर पहले ही आ जाती है, बट मैं आपको लेट प्रोवाइड करा रहा हूँ क्योंकि मेरी तबीयत जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है, तो इस वजह से मैं आपको टाइम पे अपडेट नहीं कर पा रहा। बट फ़िलहाल आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पे देखिए भाई SOL ने यहाँ पे Result निकाल दिए हैं फ़र्स्ट सेमेस्टर के भी। हालांकि मैंने सुबह वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताया था भाई आपके सितंबर के फर्स्ट वीक तक Result आएगा फ़र्स्ट सेमेस्टर का, बट यहाँ पर खुशखबरी ये है कि अभी से इन लोगों ने Result जो है Declared कर दिए फ़र्स्ट सेमेस्टर के। फ़र्स्ट सेमेस्टर के भाई सभी कोर्सेज के Declared कर दिए हैं, बट यहाँ पे एक कोर्स का Declared नहीं करा है, वो है बीए प्रोग्राम। बीए प्रोग्राम वाले बच्चों का अभी तक नहीं आया है Result, उनका जब भी आएगा इन्फॉर्म कर दो। बाकी सभी कोर्सेज का Result आ गया। Result चेकआउट करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। एंड then जब लिंक पे आपको क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे आ जाओगे, इस इंटरफेस पे आ जाओगे, ठीक है। इस इंटरफेस पे आने के बाद आपको कुछ नहीं करना। यहाँ पे सबसे पहले ऊपर जो आपको ये कॉलम दिख रहा है ये वाला, आपको यहाँ पे अपना कॉलेज नेम डालना है, ठीक है ना। कॉलेज नेम में यहाँ पे आपको school of open learning select करना है। ऐसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ दिख जाएगा, तो आपको स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग आपको दिख जाएगा एस वाले सेक्शन में। देखिए मैं दिखाता हूँ, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके, थोड़ा मेरी सांस भी फूल रही है भाई, तबीयत ख़राब हो रही है। यहाँ पे देख सकते हो आप साफ साफ स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग लिखा है, आपको इसी को सेलेक्ट कर देना है। तो जब आप इसे सेलेक्ट कर लोगे एंड then आपको यहाँ पे अपना भाई अपना एग्ज़ाम रोल नंबर डालना है। ध्यान से सुन लीजिए, एग्ज़ाम रोल नंबर या आपको आपके वहाँ पे मिल जाएगा, आपके एडमिट कार्ड वगैरह पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। एग्ज़ाम रोल नंबर डालना, यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ वगैरह आप डालना, ठीक है ना। एंड then आपको भाई ये जो कैप्चर यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है ये यहाँ पे फिलअप कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पे फिल करके आपको यहाँ पे प्रिंट पे आप क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका Result जो है वो शो कर देगा। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ भाई, बीए प्रोग्राम वाले स्टूडेंट्स का नहीं आया है। अब यहाँ पे मैं आपको Result इसलिए नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे पास अभी फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स की कोई भी डिटेल्स नहीं है, यानी कि जो मैं आपको डाल के डायरेक्ट Result दिखा सकूँ, इस वजह से मैं आपको डाल के नहीं दिखा रहा। और Result में भाई हो सकता है कुछ कुछ सब्जेक्ट्स मेंशन ना हो, कुछ प्रॉब्लम आ रही हो आपके Result में, तो वो सब चीज़ें जो है अपडेट हो जाएंगी, तो उस चीज़ का वेट कीजिए, एक दो दिन के अंदर अपडेट हो जाएंगे एंड then आप तब देख लीजिएगा, वो ठीक दिखाएंगे। और भाई जो फेल होगा बंदा उसके साफ साफ वहाँ पे एफ़ लिखा होगा या तो फिर ई आर लिखा होगा। ई आर का मतलब होगा आप कंपार्टमेंट आई है आपकी उस सब्जेक्ट में, ठीक है। और अगर आप किसी सब्जेक्ट में एबसेंट हो तो आपके ए बी वहाँ पे लिखा होगा, तो उसका मतलब होगा आप एबसेंट हो, आपने वो वाला एग्ज़ाम नहीं दिया है। तो आपको क्लियर हो गया होगा, मैंने यहीं पे आपको समझा दिया। तो बस यही छोटी सी ऑफिशियल न्यूज़ देनी थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।